नमस्कार, apka akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। मुझे पता नहीं है आप लोगों में से कितने लोगों ने राहुल गांधी की अमेरिका यात्रा में जो कुछ हो रहा है, जो कहा जा रहा है, जो बोला जा रहा है, उस पर ध्यान दिया हो। केवल बयानों पर मत जाइए, उन बयानों के पीछे की रणनीति को, बल्कि मैं उसे दूसरे शब्द से संबोधित करना चाहूँगा, उन बयानों के पीछे की साजिश को समझिए। और ये सामान्य बात नहीं है, ये संकट जो है बहुत गहरा होने वाला है आने वाले दिनों में। तो मैं ये क्यों बात कह रहा हूँ, आज़ादी के बाद से पहली बार ऐसा हुआ है कि कांग्रेस पार्टी और खालिस्तानी संगठनों, तत्वों और खालिस्तान की विचारधारा से जुड़े लोगों के बीच में एक मजबूत गठबंधन बन गया है। केवल बन नहीं गया, दोनों ने सार्वजनिक रूप से इसको स्वीकार कर लिया है। जो बात सिखों को लेकर राहुल गांधी ने कही, उसकी प्रशंसा gurupatvan सिंह पन्नुन कर रहे हैं, जो सिख फॉर जस्टिस, जो खालिस्तानी आतंकवादी संगठन है, उसके संस्थापक हैं। इसके अर्थ को मजाक में मत लीजिए, बहुत जो है सतही तौर पर मत लीजिए। ये एक बहुत बड़े प्रोजेक्ट का हिस्सा है। अब आप कहेंगे इसमें बड़ा प्रोजेक्ट कहाँ से आ गया? दो बातें आपको बताता हूँ, उससे आपको समझ में आएगा कि ये कितना गहरा और कितने लंबे समय से इसकी योजना बन रही है। पहली बार ये बात सामने आई थी जब आपको याद होगा यूएसएसआर जब था, उसका जब विघटन हुआ, विभाजन हुआ, कई टुकड़ों में बट गया यूएसएसआर, तब जो ये इकोसिस्टम है, लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम, उसके द्वारा लिखा जाने लगा दुनिया भर के अखबारों में। उस समय टेलीविज़न का उतना प्रचार नहीं था, सोशल मीडिया तो था ही नहीं, तो अखबारों में, पत्रिकाओं में जो लेख लिखे जा रहे थे कि सोवियत संघ टूट गया, अब अगली बारी भारत की है, कि विविधताओं वाला सबसे बड़ा देश भारत बचा है, भारत की संस्कृति को ख़त्म नहीं कर पाए अंग्रेज़ और मुगल मिलकर, तो अब समय आ गया है भारत के विभाजन का। तो ये तो एक है मुद्दा, ये प्रामाणिक रूप से आपको जो है मिल जाएगा इसका प्रमाण, मतलब लिखित प्रमाण, जिस तरह के लेख लिखे गए। और अमेरिका इस प्रोजेक्ट को हमेशा से एक तरह से कहिए स्पॉन्सर करता रहा, आगे बढ़ाता रहा। और जब अमेरिका की बात कर रहा हूँ मैं, तो उसमें भी क्वालिफाई कर देना चाहिए, स्पष्ट कर देना चाहिए, डेमोक्रेट्स। डेमोक्रेट्स जो हैं वो अमेरिकी राजनीति में भारत विरोधी शक्तियों का प्रतीक है।
वो आप चाहे कमला हैरिस को देखिए, चाहे बराक ओबामा को देखिए, जितने भी राष्ट्रपति हुए हैं या नेता हैं डेमोक्रेटिक पार्टी के, वो सब भारत विरोधी स्टैंड लेते हैं। वो सब जितने जिहादी तत्व हैं उनका संरक्षण करते हैं। अब इस बात को आप कह सकते हैं कि ये जो है ये आपकी ओपिनियन हो सकती है, राय हो सकती है, लेकिन इस तरह का हो रहा है, इसके लिए आपके पास क्या प्रमाण है? एक ही प्रमाण देना चाहूँगा। प्रोफेसर राजीव मल्होत्रा है, यूएस में ही हैं, यूएस की यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाते रहे हैं। उनकी एक किताब है ब्रेकिंग इंडिया, कि अमेरिका और इस तरह के तत्व जो है जो भारत विरोधी हैं वो कैसे भारत को तोड़ने की योजना बना रहे हैं। तो वो कह रहे हैं 1970 में उन्होंने नक्शा देखा था जिसमें भारत को अलग-अलग टुकड़ों में दिखाया गया था, कश्मीर अलग, पंजाब अलग, तमिलनाडु अलग, नॉर्थ ईस्ट अलग, अलग-अलग देश के रूप में उनको दिखाया गया था। और इस ये नक्शा उनके दिमाग की कल्पना नहीं है, ये नक्शा उपलब्ध था और उन्होंने अपनी किताब में इस नक्शे की प्रति छापी भी है। आपको और क्या प्रमाण चाहिए? अब आप देखिए कांग्रेस पार्टी, जिसका नाम ही है इंडियन नेशनल कांग्रेस, उसका सबसे बड़ा नेता कह रहा है कि भारत जो है एक देश नहीं है, ये यूनियन ऑफ स्टेट्स है। ये कहने का अर्थ क्या है? अब संविधान से एक, एक जो है वाक्य निकालकर इसको साबित करने की कोशिश की जाती है, लेकिन इस हर बात का एक संदर्भ होता है। आप ये बात आज क्यों कह रहे हैं? आपने ये बात 1947 में, 1950 में, 1960 में, 1970 में, 1980 में, 1990 में क्यों नहीं कही? आज अगर आप बोल रहे हैं तो उसका संदर्भ ये है कि भारत राज्यों का संघ है और इसको बांटा जा सकता है, राज्य है जो है वो स्वतंत्र देश बन सकते हैं। इस अवधारणा पर कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी और उनके सलाहकार काम कर रहे हैं। तो भारत विभाजन की तैयारी पूरी हो गई है। समस्या ये हो रही थी, खालिस्तानी जो है उनको कांग्रेस से बड़ी समस्या थी, कांग्रेस विरोधी थे। ये अलग बात है कि खालिस्तान का जो आंदोलन है उसको खड़ा किया कांग्रेस पार्टी ने, इंदिरा गांधी ने, भिंडरावाले को खड़ा किया इंदिरा गांधी ने। इस सब के बावजूद आपको याद होगा कि जब पीवी नरसिम्हा राव की सरकार थी और सरदार बेअंत सिंह मुख्यमंत्री थे और केपीएस गिल डीजीपी थे पंजाब पुलिस के, उस समय इन खालिस्तानी तत्वों के खिलाफ सघन अभियान चला। खालिस्तानी तत्वों को सबसे ज़्यादा अगर एलिमिनेट किया, न्यूट्रलाइज किया किसी सरकार ने, तो सरदार बेअंत सिंह की सरकार थी।
तो इस वजह से खालिस्तानी जो हैं वो उनको लगता है कि उनके आंदोलन को बहुत बड़ा धक्का पहुंचाया सरदार बेअंत सिंह ने, जो कांग्रेस पार्टी के मुख्यमंत्री थे। तो इसलिए कांग्रेस से नाराजगी, इसलिए कांग्रेस के खिलाफ थे। राहुल गांधी ने उस समीकरण को बदल दिया। राहुल गांधी और gurupatvan सिंह पन्नुन जैसे लोग ये कह रहे हैं कि भाई हम दोनों का लक्ष्य तो एक ही है, भारत को तोड़ना, भारत को अलग-अलग टुकड़ों में बांटना। तो जब लक्ष्य एक है तो अलग-अलग क्यों लड़ रहे हैं, मिलकर लड़े। राहुल गांधी के बयान को अमेरिका में जो उन्होंने दिया है कि सिखों को पगड़ी पहनने की आज़ादी नहीं है, सिखों को कड़ा पहनने की आज़ादी नहीं है, गुरुद्वारा जाने की आज़ादी नहीं है, ये सब जो बातें उन्होंने झूठ बातें कही हैं उसके पीछे मकसद यही है। और उन्होंने कहा और पन्नुन को उसका समर्थन करने में देर नहीं लगी। केवल समर्थन नहीं किया, उसने कहा कि यही तो हम हमारा आधार है, तो इसका राहुल गांधी समर्थन कर रहे हैं। उसने बड़ी खुशी जाहिर की कि हमारा जो एजेंडा है उसको कांग्रेस पार्टी ने अपना लिया है। हम भी यही कह रहे हैं कि सिखों के साथ भारत में अत्याचार हो रहा है, और राहुल गांधी भी कह रहे हैं कि सिखों का अस्तित्व खतरे में है। अब आप समझ सकते हैं, मुझे इसके बारे में विस्तार से बताने की ज़रूरत नहीं है कि ये बात सच से कितनी दूर है और झूठ के कितने करीब है। लेकिन ये सच और झूठ का मामला नहीं है, ये देश की एकता और अखंडता का मामला है। पन्नुन के पास नागरिकता है अमेरिका और कनाडा की, उसको भारत सरकार ने आतंकवादी घोषित कर रखा है, लेकिन अमेरिका उसको संरक्षण दे रहा है। अमेरिका उसको जो उसको उसको न गिरफ्तार करना तो बहुत दूर की बात है, भारत भेजने के लिए भी तैयार नहीं है। कनाडा तो है ही नहीं, कनाडा की सरकार जस्टिन ट्रूडो की तो चल ही रही है खालिस्तानी तत्वों के समर्थन से। जिस दिन खालिस्तानी तत्व समर्थन विड्रॉ कर लेंगे उनकी सरकार गिर जाएगी। लेकिन अमेरिका क्यों कर रहा है? अमेरिका की सरकार पर तो ऐसा कोई खतरा नहीं है। मैं जस्टिन ट्रूडो का जो स्टैंड है उसको जस्टिफाई करने की कोशिश नहीं कर रहा हूं, मैं परिस्थितियां बता रहा हूं सिर्फ। अमेरिका नहीं चाहता कि भारत एक शक्तिशाली देश बने, और और ज़्यादा उनको प्रॉब्लम हो गई है, और ज़्यादा समस्या हो गई है कि एक ऐसा नेता आ गया है नरेंद्र मोदी के रूप में जो विश्व का नेता बन गया है, जिसकी साख पूरी दुनिया में है, जो वर्ल्ड लीडर के रूप में इमर्ज नहीं कर रहा, इमर्ज कर चुका है, और जिसको एक्सेप्ट कर चुकी है पूरी दुनिया वर्ल्ड लीडर के रूप में। बस वर्ल्ड लीडर का ऐसा कोई चुनाव नहीं होता, ऐसी कोई संस्था नहीं है जो चुने या घोषित करे किसी को, ये सब अनौपचारिक तौर पर ही होता है। तो भारत की जो स्थिति है, नरेंद्र मोदी ने पिछले 10 साल में अपनी विदेश नीति जिस तरह से चलाई है, इंडिया फर्स्ट की, ये बिल्कुल गले नहीं उतर रहा है यूरोपीय और अमेरिकन्स के कि इंडिया फर्स्ट की नीति के तहत जो कुछ कर रहे हैं नरेंद्र मोदी, वो भारत को और मजबूत करेगा। और मैं ये बात पहले भी तीन चार बार कह चुका हूँ कि अमेरिका और यूरोप को डर ये है कि भारत इसी तरह से मजबूत होता रहा तो वो चीन से बड़ा खतरा हमारे लिए बन जाएगा। तो भारत को और मोदी को अगर रोकना है तो भारत को तोड़ो। और राहुल गांधी का भी यही प्रोजेक्ट है, बड़ा साफ हो गया है। उनकी अमेरिका यात्रा से बहुत स्पष्ट है। हालांकि पहली बार उन्होंने नहीं कहा है कि भारत जो है यूनियन ऑफ स्टेट्स है, पार्लियामेंट में बोल चुके हैं। उसके पहले जब इंग्लैंड और अमेरिका गए थे दो साल पहले, तब भी बोला था। तब से कंसिस्टेंटली वो इस बात को बोल रहे हैं, इस बात पर जोर दे रहे हैं। विभाजन के लिए और क्या ज़रूरी होता है? भौगोलिक परिस्थितियाँ या भौगोलिक जो है विवाद जो हो सकते हैं, भाषा का विवाद। भाषा का विवाद जो है वो बड़ा सेंटिमेंटल होता है। भाषा से लोगों के सेंटिमेंट जुड़े होते हैं, भावनाएं जुड़ी होती हैं, इसलिए भाषा के नाम पर लोगों को भड़काना बड़ा ज़रूरी हो जाता है। आप देखिए राहुल गांधी लगातार पिछले दो तीन साल से क्या बोल रहे हैं कि बीजेपी हिंदी को लादना चाहती है, बीजेपी के राज में दूसरी भारतीय भाषाओं की उपेक्षा हो रही है। और वो नाम लेकर कहते हैं कि यहाँ तमिल भी बैठे हैं, यहाँ तेलुगु भी बैठे हैं, यहाँ जो है और दूसरे राज्यों के लोग दूसरी भाषा बोलने वाले। बीजेपी आपकी भाषा पसंद नहीं करती, बीजेपी आपका खान पान पसंद नहीं करती, वो सब खत्म कर देना चाहती है। तो झूठ को लगातार बार बार बोलने से वो अपनी इसी नीति पर चल रहे हैं कि बार बार झूठ को बोलो तो एक दिन उसको लोग सच मानने लगेंगे। तो झूठ को झूठ बोल रहे हैं, उसको लोग सच मानने लगे, नहीं मानने लगे, उन सबसे बड़ा मुद्दा है कि भारत को तोड़ने वाली शक्तियों का गठजोड़ हो गया है। और दुर्भाग्य देश का देखिए कि उसमें वो पार्टी सबसे प्रमुख रूप से सबसे ज़्यादा शामिल है, सबसे ज़्यादा सक्रिय है, जो दावा करती है कि हमने देश को आज़ादी दिलाई। आज़ादी के आंदोलन के समय और उसके बाद भी कांग्रेस पार्टी के अंदर राष्ट्रवादी तत्वों की प्रचुरता थी, बहुत थे। धीरे धीरे उनको, पहले नेहरू ने उनको बाहर किया एक एक करके, उनको जो है रूढ़िवादी, परंपरावादी, सांप्रदायिक ये बताकर जो है और हिंदुत्ववादी ये बताकर उनको किनारे करने की कोशिश की। उसके बाद इंदिरा गांधी ने किया। इंदिरा गांधी तक भी, इंदिरा गांधी को मैं राष्ट्रवादी मानता हूँ, लेकिन इंदिरा गांधी के समय समस्या ये हुई कि उन्नीस सौ सड़सठ के चुनाव में कमज़ोर हुई कांग्रेस और उन्नीस सौ उनहत्तर में उसका विभाजन हो गया, तो वो निर्भर हो गई कम्युनिस्ट पार्टियों के समर्थन पर।
तो जो उस समय समझौता हुआ उसमें कम्युनिस्टों ने कहा कि जो है, जो narrative बनाने का काम है, जो इंटेलेक्चुअल इनपुट देने का काम है, इंटेलेक्चुअल बिरादरी को खड़ा करने का काम है, वो सब हमको दे दीजिए, शिक्षा विभाग हमको दे दीजिए, शिक्षा और संस्कृति। तो उन्होंने उस पर कब्जा कर लिया। तो कांग्रेस पार्टी ने, इंदिरा गांधी ने उस समय से ही जो इंटेलेक्चुअल इनपुट है वो आउटसोर्स कर दिया कम्युनिस्ट पार्टी को। और कम्युनिस्ट पार्टी कभी इस देश की एकता के पक्ष में नहीं रही है। इस बात को समझिए। मैंने डॉक्टर राम मनोहर लोहिया को कोट किया था एक बार, आज फिर कर रहा हूं। उन्होंने लिखा था कि सीपीआई उस समय तक जो है विभाजन नहीं हुआ था, सीपीआई सीपीएम नहीं बने थे, एक ही पार्टी थी। सीपीआई जेहादी तत्वों का इंक्यूबेटर है। इससे समझिए आप इस बात को कि सीपीआई की मंशा क्या थी, कम्युनिस्टों की मंशा क्या है, कम्युनिस्टों ने किस तरह से रूस और चीन का खेल खेला है। और आपको याद होगा उन्नीस सौ बासठ का भारत चीन युद्ध, चीन आगे बढ़ रहा था, कम्युनिस्ट पार्टी के लोग गोरखपुर के आगे जो चीन की सीमा है वहां फूलमाला लेकर चीनी सेना के स्वागत का इंतजार कर रहे थे। राष्ट्र विरोध का इससे बड़ा प्रमाण और क्या हो सकता है। और ये मैं ऐसी कोई बात नहीं कर रहा हूं जो है बड़ी गोपनीय दस्तावेज में कहीं लिखी हो, अखबारों में प्रचुरता से छपा हुआ है उस समय के। उस समय के किसी भी अखबार को आप देखेंगे तो ये खबर ज़रूर मिलेगी। कांग्रेस पार्टी की बात कर रहा हूं, जो पार्टी इस देश को आज़ाद कराने की, इस देश को आज़ाद ही नहीं, इस देश को बनाने का दावा करती है, आज वो इस देश को तोड़ने वालों के साथ खड़ी है, उनकी सरगना बन गई। राहुल गांधी किसी भी कीमत पर सत्ता चाहते हैं। भारत अगर एक रहता है, नहीं मिल रही है तो भारत को तोड़ कर लेना है। खालिस्तानी तत्वों और कांग्रेस का ये गठजोड़, इससे बुरी बात नहीं हो सकती। आप देखिए, उसकी ज़मीन तैयार कर रहे थे पहले से, पहले से इस तरह की बातें बोल रहे थे। अपने पिछली विदेश यात्रा में उन्होंने इंडियन यूनियन मुस्लिम लीग को सेकुलर पार्टी कहा और बीजेपी को कम्युनल पार्टी कहा। तो रास्ता वो उनका क्या है, उनके दिमाग में बिल्कुल स्पष्ट था। गलतफहमी में हम आप जी रहे हैं, हमको आपको समझ में नहीं आता। ये लगता है अरे भाई नेता हैं, बयान दे दिया तो ऐसी क्या बात हो गई, कौन सी आफत आ गई। सभी पार्टियों के नेता बयान देते रहते हैं, इस तरह की बातें करते रहते हैं। इसको इत, इतने सामान्य तरीके से मत लीजिए।
आप ये सोच कर फिर उसको तौलने की कोशिश कीजिए इन बातों को कि देश की एकता और अखंडता खतरे में है। मणिपुर मणिपुर पर कांग्रेस बोल रही है, उसके इकोसिस्टम के लोग लिख रहे हैं, बोल रहे हैं टेलीविज़न चैनल्स पर। किसी ने कहा कि इसमें इंटरनेशनल चर्च का हाथ है, मणिपुर में जो कुछ हो रहा है। किसी ने कहा कि इसमें चीन का हाथ है, अमेरिका की योजना का हिस्सा है। म्यांमार, मणिपुर के साथ नॉर्थ ईस्ट का एक हिस्सा और बांग्लादेश का एक हिस्सा, इसको मिलाकर एक क्रिश्चियन नेशन बनाने की उनकी योजना है। वरना आप देखिए मणिपुर में जिस तरह से ड्रोन हमले हो रहे हैं, ड्रोन स्ट्राइक बिना किसी बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसी के कोऑर्डिनेट्स प्रोवाइड किए बिना हो नहीं सकते। रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेड्स लॉन्च किए जा रहे हैं। आपको क्या लग रहा है मणिपुर के कुकी समुदाय के लोग घर में बना रहे हैं? अभी कुछ ही दिन पहले की खबर है, दिल्ली में 100 करोड़ की अफीम पकड़ी गई है। ये मणिपुर के आंदोलन को फाइनेंस करने के लिए थी। समस्या क्या हो रही है? ये समस्या की शुरुआत मणिपुर की कैसे हुई? समस्या की शुरुआत हुई कि जो अफीम की खेती होती थी जंगलों में, ऊंची पहाड़ियों पर, वो कुकी लोगों के कब्जे में था। वहां अफीम की खेती होती थी, उसी से इंसर्जेंसी को जो है वो उसकी फंडिंग हो रही थी। एन वीरेंद्र सिंह की सरकार ने पहला काम किया कि उस अफीम की खेती पर प्रतिबंध लगा दिया, अफीम की खेती के खेत जलवा दिए। उधर अफगानिस्तान में तालिबानियों ने अफीम की खेती अपने यहाँ बंद करा दी। तो कोई भी आतंकवादी गतिविधि, किसी भी देश को तोड़ने की गतिविधि, उसके लिए बड़ा पैसा चाहिए होता है, फंडिंग। जम्मू कश्मीर में आज जो आपको हालात बदले हुए दिख रहे हैं, उसका एक बड़ा कारण है कि अलगाववादियों और आतंकवादियों की फंडिंग रुक गई है। अब पाकिस्तान अपने यहाँ इस बात की संभावना तलाश रहा है कि कैसे बड़े पैमाने पर अफीम की खेती शुरू की जाए। तो इससे आप समझिए कि क्या हो रहा है। और राहुल गांधी और gurupatvantsingh पन्नुन का एक होना, एक स्वर में बोलना, एक साथ आना, ये देश के लिए मुझे लगता है 1947 के बाद सबसे बड़ी चुनौती है। देश की एकता अखंडता पर इतना बड़ा खतरा पिछले 77 सालों में नहीं आया। तो राहुल गांधी के इस नए अवतार को पहचानिए, कांग्रेस पार्टी की इस नई रणनीति को समझिए, वरना बाद में पछताने के अलावा कुछ हाथ रहेगा। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नमस्कार।